हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आबकारी का पेपर देकर के आप आ गए होंगे या आप पीसीएस के पेपर के इंतज़ार कर रहे होंगे और आबकारी का पेपर कैसा आया ये इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर बात कट ऑफ की करें या आगे जो भी डिस्कशन इस वीडियो में होगा, आपको एक लिंक मिलेगा जो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन किया गया होगा। वो आबकारी की कट ऑफ डिस्कस करने के लिए एक ओपन ग्रुप है जो पाठशाला ने बनाया है। उसमें सभी बच्चे जो पेपर दे रहे हैं, देंगे, वो जुड़ रहे हैं। वहाँ पर आप अपने डाउट पूछ सकते हैं, वहाँ पर मैसेज करने की आपको खुली आज़ादी है, आप आकर के उससे ज़रूर जुड़ें। पहली इन्फॉर्मेशन ये। पेपर की बात करते हैं तो पेपर को जब हम घर से बैठ करके देखते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत ईजी लगता है, जबकि ऐसा होता नहीं है। ये बात मैंने कई बार आपको बताई है। तो जब पेपर मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, क्योंकि अभी अभी पेपर आया तो सॉल्व नहीं है ये पेपर, बल्कि ये पेपर मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि देखिए पेपर कैसा आया है, क्या लेवल है पेपर का। ठीक है, उम्मीद है कि आप समझ पाएंगे, उम्मीद है कि आपको समझ आएगा कि आप क्या कर रहे हैं। अगर मैं हिंदी की बात करूं तो ये हिंदी जैसा कि पेपर ट्वेल्थ लेवल का था, सबने सोचा था आसान आएगी, तो देखो बहुत ज़्यादा आसान नहीं है, आपको आराम से टाइम दे करके सोचना होगा। जैसा एज इट इज़ जो एग्जाम में आ रहा था वैसे ही बनाया गया है कि कुछ नई चीज़ें देखने को तो हमेशा मिलती है। जैसा ये एक सॉन्ग है, दोफरा का बटोई छेलू बेटी जा, किसकी गीत रचना है, तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट है कि देखिए आप जब इस क्वेश्चन को करेंगे तो आपने उत्तराखंड के गीत सुने होने चाहिए, क्योंकि एकदम से बीच से उठाई लाइन है जिसका बहुत अच्छा मतलब है। इसी तरह से विदेशी उपसर्ग है जो कि पहले के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे उससे काफ़ी कुछ मिल रहा है देखने को। अर्धविराम क्या है, हिंदी मतलब बैलेंस बना करके रखी गई है। नो कुआरी बयां लोकोक्ति का अर्थ क्या है, तो जो हिंदी गढ़वाली का कॉम्बिनेशन आयोग दे रहा था पैटर्न वही है, बस पेपर लेंदी है। आसान अगर आप बोल रहे हो तो आप याद रखो कि देखो चीज़ें आसान नहीं होती हैं, लेकिन हाँ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो भैया इस पेपर में भी 75 अबव स्कोर लाएंगे, लेकर के आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उनका फिजिकल में स्कोर कम होगा, ये भी आपने सोचना है। तो बाकी पेपर की बात करते हैं, ऑल ओवर जो पेपर है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन लेंदी है। मतलब मैंने जब इसकी फर्स्ट रीडिंग किया अभी आराम से बैठ करके, तो मुझे लगा कि बिल्कुल पढ़ने में आपकी स्पीड, आपकी रीडिंग हैबिट कैसी है वो इस पेपर में जांचनी होगी, क्योंकि जब आप रीडिंग ज़्यादा करते हैं तो कहीं ना कहीं गलती की गुंजाइश भी बढ़ जाती है यहाँ पर पेपर के अंदर, ठीक है ना। तो आप देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर आठ दस से ही आप देखेंगे कि लेंदी क्वेश्चन शुरू हो गया, मतलब मैच द फॉलोइंग. अब ये लेंदी सवाल वैसे तो लेंदी नहीं है, लेकिन आप जब इसे पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, डिकोड कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बड़ा सवाल है, बड़ा पेपर है। आपने हमारे प्रैक्टिस सेट भी देखे होंगे, वो भी कहीं ना कहीं इसी तरह से आपको प्रैक्टिस कराने के लिए सेट किए गए थे। कुछ सवाल बिल्कुल सीधे सीधे आसान है, सीधा बुक से उठ करके आ गए हैं, जैसे कि हमारे प्रैक्टिस सेट में भी आ रहे थे, और यहाँ पर भी जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हमारी किताब में भी थी, यहाँ पर भी है। यहाँ पर भी आपको जो सांस्कृतिक जो हमारे रीति रिवाज हैं उनको देखने को मिलता है, तो वही चीज़ें यहाँ पर हैं। अब राज्य से संबंधित उत्तराखंड की बात करते हैं। उत्तराखंड का पेपर, ओहो, आप उत्तराखंड के लिए कोई नई बुक पकड़िए, कोई बुक पढ़िए, आपको हमेशा ऐसे सवाल दिखाई देंगे जो कवर अप नहीं किए जा सकते। मतलब आप पेपर कैसा है कि आप ऑल ओवर पढ़ें, ऑब्जर्व करें और फिर पूरा का पूरा लगाएँ पेपर को करते समय। तो इस तरह से काफ़ी सारे सवाल थे जो बिल्कुल मैं कहूँगा कि नए थे या उनको ऑप्शन के हिसाब से इस तरीके से सेट किया गया था कि वो नए लग रहे थे, ठीक है। तो पेपर काफ़ी अच्छा था। जिस तरह का डर था जो मैं बार बार बच्चों को कह रहा था, हमारे प्रैक्टिस सेट में भी दिख रहा था कि पुरानी से पुरानी योजनाएँ पढ़ लीजिए, पुरानी से पुरानी जो योजना है, सरकारी की जो नीति है, उसके हिसाब से क्वेश्चन, तो मुझे भी लगता है कि काफ़ी सारे सवाल उसमें से आए। बाकी काफ़ी सारे सवाल ऐसे थे जो प्रीवियस ईयर थे, दो तीन सवालों को एक मिला करके एक बना दिया गया, ठीक है। स्नेह राणा वाला सवाल बहुत सिंपल है, टी ट्वेंटी भी इंडिया ने अभी जीत लिया है, तो आपको पता ही है कि न्यूज़ में तो क्रिकेट रहता ही है। अगर इसकी बात करें तो ये भी कहीं ना कहीं है विजन 2030 का जो डॉक्यूमेंट है, लक्ष्य है, है ना, सेतु आयोग जो है, तो वो सारी चीज़ें जो है आपको देखने वाली बात है। उसके बाद अगर पूरे पेपर की बात करोगे तो उत्तराखंड एज it is जैसा वीडियो वीडियो बन रहा था ना पेपर, वैसे ही बना है। मैच द फॉलोइंग है, स्टेटमेंट वाले सवाल हैं, तो वन लाइनर तो भूल जाइए भैया। ये ट्वेल्थ बेस पेपर था, लेकिन आप देख सकते हैं कि हर दो क्वेश्चन के बाद एक क्वेश्चन आसान है, लेकिन दो क्वेश्चन खूब लेंदी दिए, खूब पढ़िए आराम से, तभी आप इसको कर पाएंगे। थर्टी नाइन क्वेश्चन की बात करें तो देखो ये वही श्रीनगर एक पर्वतीय कस्बा है जो अलकनंदा नदी के किनारे स्थित है। ये ये पहले भी आया था इसी तरह का क्वेश्चन, ठीक है ना, प्रीवियस ईयर, लेकिन उस समय पर मामला कुछ और था। उस समय पर इसको श्रीनगर को एज अ नगर निगम के तौर पर रखा गया और विशुद्ध रूप से वहां पर पूछा गया। तो राज्य का एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय श्रीनगर में स्थित है, तो ये भी बड़ी कमाल की चीज़ है कि क्या एकमात्र विश्वविद्यालय है। तो ये सारी बातें बड़ा आपने आराम से पढ़ना है। तो पूरा पेपर इस तरह का आपके सामने है जो हम रख रहे हैं, आपको पीडीएफ मिल जाएगा Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। देखिए फिर से वही योजना 2021 मेगा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को लेकर के, तो एकदम टफ पेपर है। कट ऑफ की बात करेंगे तो मैंने कट ऑफ आपको बता दिया भाई, जब आप कट ऑफ बोल रहे हो ना, आप कट ऑफ बोल रहे हो तो आ जाओ हमारे डिस्कशन ग्रुप में, जहां पर डिस्कशन हो रहा है वहां पर बात करेंगे। और किसी भी पेपर की जो कट ऑफ है ना, उत्तराखंड में जिस तरह का लेवल है, जिस तरह की पोस्ट है, सबसे कम पोस्ट जाती है यहाँ, मतलब सबसे कम पोस्ट रहती है, सौ दो सौ के करीब पोस्टें रहती हैं, तो भैया सत्तर परसेंट से कम पर बात मत करो, सत्तर परसेंट से कम पर बात मत करो। आप कहोगे तो बहुत ज़्यादा कट ऑफ है, लेकिन अभी मार्क्स डिस्कस होंगे ना, क्योंकि देखो उन्होंने कोई दस हज़ार लोग तो लेने नहीं है, एक हज़ार लोग तो लेने नहीं है, दो सौ लोग के करीब उन्होंने सारे लेने, तो फिर कैसे काम चलेगा, आप खुद सोचो, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये आपको दिख रहा होगा, सीधा सीधा पुराने नामों का युगम खूब पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। हमेशा की तरह सांस्कृतिक कल्चर से नए शब्द आपको देखने को मिल रहे हैं, तो भैया बलोदी किताब पढ़ लो, पढ़ लो, काम आएगी बहुत, ठीक है। ये भी एक बढ़िया क्वेश्चन था। इसी तरह से पूरा पेपर है। इसके बाद मैं जीएस पे आऊँगा। अच्छा, रीजनिंग के बारे में एक बात कर दूं मैं।
क्योंकि मैंने जो रीजनिंग को देखा तो जो था कि 10 सवाल आएँगे और 10 सवाल गदर आएँगे, गजब आएँगे, बहुत ही शानदार आएँगे, मज़ा आ जाएगा आपको करने में। तो वही ये सवाल है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, रटा रटाया है, सीधा सीधा सवाल है, प्रीवियस ईयर उठा करके सीधा रख दिया। तो जो 10 सवाल थे ना उनमें वही पैटर्न देखने को मिला। ये सवाल रिपीटेड है, मैं आपको बता दूँ ये सवाल रिपीटेड, आप कहेंगे क्या डिक्टो नहीं, सुनो ये सवाल जो है ना पैटर्न कि घड़ी का समय पहले दर्पण पे पूछा जाता था, आजकल जल प्रतिबिंब ट्रेंड में है तो पढ़ना पड़ेगा, ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद बाकी आकृतियों पे सवाल आए तो नॉन वर्बल रीजनिंग की तरफ आयोग ज़्यादा गया है, दिशा वाला सवाल है, आराम से हो जाना था। कहीं ना कहीं मैं कहूँगा कि रीजनिंग में जो दस सवाल है ना इसमें आठ से नौ सवाल लगभग बच्चों ने करे होंगे, बल्कि मैं तो कहूँगा कि काफ़ी सारे बच्चों ने तो दस के दस भी कर दिए होंगे, लेकिन आठ से नौ सवाल हर बच्चे ने आंसर निकाला होगा बहुत आराम से, ठीक है। तो कोई ज़्यादा टिपिकल रीजनिंग नहीं थी, तो दस नंबर तो देखो यही हो गए लगभग लगभग। इसके बाद जीएस में आते हैं, तो जीएस में ये सवाल जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है उपराष्ट्रपति का, ऐसा ही एक डिक्टो सवाल आपको हमारे प्रैक्टिस सेट में हूबहू दिया गया था। तो अगर आपने करा होगा, पढ़ा होगा तो आपको मजा आने वाला है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। बेरोजगारी छिपी तो बहुत आसान है, कोई बड़ी चीज़ नहीं, प्रीवियस ईयर। ये क्वेश्चन भी कमाल का क्वेश्चन है और सीधा सीधा उठा करके डाल दिया गया, आपने लूसेंट भी पढ़ी हुई ना तो भी आपको मिल जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन पेपर अच्छा खासा था, बड़ा था, रिपीटेड सवाल फिर से देखो, इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्यों करने हैं भैया, पी वाई क्यू इसीलिए करना है कि पता चलता है कि क्या चल रहा है। और हमारे प्रैक्टिस सेट में भी एक सवाल ऐसा था, वहां पर चार ऑप्शन दिए गए थे कि कौन उप प्रधानमंत्री नहीं रहा है, तो ये भी सवाल कहीं ना कहीं आपको हमारे प्रैक्टिस सेट में भी देखने को मिलेगा। मैं आपको कहीं ना कहीं हमारे प्रैक्टिस सेट के जितने भी स्क्रीनशॉट होंगे ना इस पेपर से जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं मैच करने, तो मैं अब आपको जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, डालूंगा, ऐसे ही फर्जी नहीं बोलूंगा, ठीक है। चलिए आते हैं अब ये मौर्य राजवंश, ठीक है, मौर्य राजवंश की अगर आप बात करेंगे, मौर्य की प्रशासनिक व्यवस्था की बात करेंगे तो देखो सीधा क्वेश्चन वहां से आया है, ठीक है। हमने भी वहां पर जो थे काफ़ी सारे क्वेश्चन मौर्य वंश से रखे थे प्रशासनिक व्यवस्था के, तो कहीं ना कहीं सीधा क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर देख लेंगे तो और मजा आपको आ जाएगा, ठीक है ना। सीता अध्यक्ष तो इतना फेमस है कि कई बार एग्जाम में आया है, कई बार एग्जाम में आया है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। एक ही वेब पेज, कंप्यूटर के अच्छे क्वेश्चन थे, सवाल थे काफ़ी कुछ। राष्ट्रपति निर्वाचन, तो ये सवालें इस समय ट्रेंड पे हैं कि निर्वाचक मंडल पूछे जाए तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति दोनों ही आ गया, तो दोनों ही तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते थे। नीति आयोग का कार्य सहकारी एवं प्रतियोगिता संघवाद को बढ़ावा देना है, ये भी एक सवाल है। पश्चिमी घाट को कहे जाते हैं, प्रीवियस ईयर सवाल है, देखो बच्चों ने करा ही होगा। तो ऑल ओवर पेपर को ईजी टू मॉडरेट रखा गया है, ठीक है ना। हार्ड तो नहीं कहूंगा मैं कि बहुत ही ज़्यादा हार्ड है, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन सीधे सीधे आपको मिल रहे हैं, लेकिन अब डिपेंड करता है कि बच्चों ने पेपर कैसे अटेम्प्ट करा होगा, क्योंकि घर से बैठ करके पेपर देखना आसान लगता है, एग्जाम हॉल में कहानी अलग होती है। तो डिस्कस करते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ करके, बड़े सवाल भी हैं, नए सवाल भी हैं, डरावने सवाल भी हैं और इजी भी आए हैं। तो किताबें वही रखिए, बस पढ़ने का तरीका बदलिए, ज़्यादा किताबों को बदलने में मत जाओ, है ना। मंदिर मंदिर मत बदलो, अपनी जो पूजा पद्धति है उस पर जोर लगाओ, एकदम से सही तरीके से पढ़ो, तभी बात बन पाएगी। ये था वो आबकारी का प्रैक्टिस सेट जो आपको अब हमारे टेलीग्राम चैनल पर तुरंत मिल जाएगा बिना देर करे। तो बस लगे रहिए और पढ़ते रहिए। आइए डिस्कस करते हैं कि आपको कैसी रही कट ऑफ, क्या था ये पेपर, कैसा हुआ, ठीक है ना। चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। शेयर करिएगा, जुड़िएगा हमारे ओपन ग्रुप के साथ जिसमें आबकारी के मन की बात हो रही है। धन्यवाद।